हमारे वैज्ञानिकों ने एक बहुत बेहतरीन काम किया है कि उन्होंने पहले जो नीम कोटेड यूरिया था, यूरिया जो होता है सफ़ेद रंग का होता है यूरिया, ये इसे छिड़का जाता है, तो इसका कई ज़्यादा ब्लैकमेल हो जाता था यूरिया का। तो इसमें क्या किया गया, नीम का वो मिला लिया गया कड़वापन, जिस वजह से इसका ब्लैकमेल नहीं हो पाता था, खेत में ही यूज हो पाता था। लेकिन वो बहुत ज़्यादा मात्रा में छिड़कना पड़ता था और ये काफ़ी महंगा हो जाता था। ये लगभग राउंड द फिगर ये 400 के आसपास में यूरिया का प्राइस है, लेकिन इंटरनेशनल मार्केट में ये सरकार को पड़ता है बहुत ज़्यादा महंगा यूरिया, लगभग तीन हज़ार से चार हज़ार के बीच में सरकार खरीद के सब्सिडी दे के किसानों को देती है यूरिया का भारत में। तो इसका इफ्को नामक संस्था जो है भारत में खाद्य उत्पादन यही इसी के कंट्रोल में रहता है। इसने एक नए टाइप का यूरिया बनाया है, दुनिया में पहली बार nano urea. Nano urea particle जबरदस्त इसलिए है क्योंकि यह महज आधा लीटर, आधा लीटर से एक एकड़ जमीन में इसके यूरिया का छिड़काव किया जा सकता है और आधा लीटर ढाई सौ रुपया खर्च आएगा, ढाई सौ में एक एकड़ किया जा सकता है, यानी जहां पचास बोरा लगता था वहां आधा लीटर लगेगा। अब इससे क्या है कि अब जब आधा लीटर ही खरीदना है तो महंगाई ज़्यादा मायने नहीं रखती है, जब क्वांटिटी ज़्यादा खरीदना है तब ना आदमी महंगा खरीदता है। तो हम लोग इसको मतलब आधा लीटर से एक पूरे एकड़ तक हम लोग यूरिया का छिड़काव कर सकते हैं। और इसे छिड़कना पड़ता है क्योंकि ये लिक्विड फॉर्म में रहेगा। यहाँ पर किसी भी फसल के लिए क्वेश्चन हमेशा याद रखिएगा कि जब खेती करते हैं और उसमें खेती में जब फसल लग जाती है खेती के लिए, तो उसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम ये तीन चीज़ों की जरूरत होती है, जिसमें सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन चार गुना होना चाहिए और दो गुना फास्फोरस और एक, एक हिस्सा उसका पोटेशियम होना चाहिए। एन पी के, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, ये रेशियो होता है। लेकिन जब बीज बोया जाता है खेती के लिए तो वो अलग हो गया, लेकिन जब बीज बोएंगे तो उसमें भी नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम चाहिए होता है, तो वहां नाइट्रोजन कम चाहिए होता है और नाइट्रोजन से दो गुना फास्फोरस चाहिए होता है और फिर एक हिस्सा होना चाहिए पोटेशियम आपका। तो याद रखिएगा ये क्वेश्चन पूछेगा बीजारोपण के समय सबसे ज्यादा किसकी जरूरत होती है, तो फास्फोरस। फास्फोरस की पूर्ति जो होती है डीएपी से होती है, डाई अमोनियम फास्फेट, डीएपी से फास्फोरस की पूर्ति होती है। और यहाँ नाइट्रोजन की पूर्ति यूरिया से होती है, 46% यूरिया में नाइट्रोजन होता है। तो खेती के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है नाइट्रोजन, ये यूरिया, यूरिया में नाइट्रोजन मिल जाता है। और बीज बोते समय सबसे ज्यादा फास्फोरस की जरूरत है, ये तो बहुत महंगा है, लगभग 1500 के आसपास डीएपी का बोरा है। तो भारत के वैज्ञानिकों ने बहुत सराहनीय काम किया है।